अध्याय दो, प्रशासनिक संबंध। Administrative Relations, अनुच्छेद 256 से दो संघ एवं राज्यों के बीच प्रशासनिक संबंधों का उल्लेख अनुच्छेद 256 से लेकर अनुच्छेद दो तक में किया गया है, जिसके माध्यम से संघ राज्यों के ऊपर नियंत्रण रखता है। नंबर एक, अनुच्छेद 256 में यह उपबंध किया गया है कि राज्य अपनी कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस प्रकार करेगा कि संसद द्वारा निर्मित विधियों का अनुपालन भी सुनिश्चित रहे। इसी तरह अनुच्छेद दो सौ सत्तावन में यह उपबंध किया गया है कि प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस प्रकार से होना चाहिए कि संघ की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में बाधा न उत्पन्न हो। नंबर दो, अनुच्छेद दो सौ अट्ठावन के प्रावधानों के अनुसार संघ कुछ निर्धारित शर्तों पर राज्यों को अपने कुछ प्रशासनिक कृत्य सौंप सकता है तथा राज्य भी अपने कुछ प्रशासनिक कृत्य संघ को सौंप सकते हैं। नंबर तीन, अनुच्छेद 312 के उपबंधों के अनुसार यदि राज्यसभा अपने उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के न्यूनतम दो तिहाई बहुमत द्वारा इस आशय का एक प्रस्ताव पारित कर दे कि राष्ट्रीय हित में यह आवश्यक है कि संसद विधि बनाकर संघ और राज्यों के लिए सम्मिलित एक या अधिक अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन करे तो संसद अखिल भारतीय सेवा का सृजन करने हेतु कानून बना सकती है। नंबर चार, अनुच्छेद 275 के अनुसार संसद राज्यों को आवश्यकता अनुसार सहायता व अनुदान दे सकती है तथा इस दौरान कुछ शर्तें लगाकर उनके व्यय को भी नियंत्रित कर सकती है। नंबर पांच, यदि अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल लागू हो तब संघ राज्यों को उनकी कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग करने के संबंध में निर्देश दे सकता है। इसी तरह से अनुच्छेद 356 के अधीन राष्ट्रपति शासन लागू होने की स्थिति में राष्ट्रपति राज्य की सभी या किन्हीं कार्यपालिका शक्ति को अपने हाथ में ले सकता है। नंबर छह, इसके अतिरिक्त संघ राज्यों को निम्न विषयों के संदर्भ में निर्देश दे सकता है। राष्ट्रीय महत्व के संचार साधनों यथा राष्ट्रीय थल मार्ग एवं जल मार्ग का निर्माण करने, रेलों का संरक्षण सुनिश्चित करने, अनुच्छेद 350 का के अंतर्गत प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं उपलब्ध कराने, अनुच्छेद तीन सौ उनतालीस के अंतर्गत अनुसूचित जनजातियों के कल्याण के लिए योजनाएं बनाने एवं उनके निष्पादन के संबंध में इत्यादि।
नंबर सात, अनुच्छेद दो सौ बासठ के अंतर्गत संसद विधि द्वारा अंतर्राज्यीय नदियों या नदी घाटियों के जल प्रयोग, वितरण, विवाद या फरियाद के न्याय निर्णयन के बारे में व्यवस्था कर सकती है तथा ऐसे विवाद के संबंध में वह इस बात का भी निर्णय कर सकती है कि सर्वोच्च न्यायालय या अन्य कोई न्यायालय इस संबंध में अपने क्षेत्राधिकार का प्रयोग नहीं करेगा। नंबर आठ, अनुच्छेद दो के तहत केंद्र एवं राज्यों के बीच समन्वय स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है, जो निम्न कार्यों को संपन्न करेंगी। विभिन्न राज्यों के बीच उत्पन्न विवादों की जाँच करना और उस पर सलाह देना, कुछ या सभी राज्यों के या संघ और एक या एक से अधिक राज्यों के पारस्परिक हित से संबद्ध विषयों का अनुसंधान करना और उस पर विचार विमर्श करना, किसी विषय के संबंध में अच्छा समन्वय कायम करने हेतु नीतियों एवं कार्यवाहियों के संबंध में सिफारिश करना आदि। यद्यपि यह परिषद कानूनी या गैर कानूनी दोनों प्रकार के मामलों में सलाह देने से संबंधित है, किंतु इसके कार्यों की प्रकृति केवल सलाह देने तक ही सीमित होगी। इस परिषद की पहली बार स्थापना जून 1990 में की गई। नंबर नौ, केंद्र और राज्यों के बीच समन्वय कायम करने के लिए राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत पाँच क्षेत्रीय परिषदों की स्थापना की गई है, जो निम्नवत हैं। मध्य क्षेत्रीय, उत्तरी क्षेत्रीय, दक्षिणी क्षेत्रीय, पश्चिमी क्षेत्रीय एवं पूर्वी क्षेत्रीय परिषद। सन 1971 में सात उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए उत्तर पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की स्थापना की गई। इस तरह से वर्तमान में क्षेत्रीय परिषदों की कुल संख्या छह हो गई है। विभिन्न क्षेत्रीय परिषदों में संघ सरकार के गृह मंत्री, राज्य के मुख्यमंत्री और राज्यपाल के द्वारा नामजद दो मंत्री शामिल होते हैं। संघ सरकार का गृह मंत्री इस परिषद का पदेन अध्यक्ष होता है। यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि क्षेत्रीय परिषदें सांविधिक यानी कानून द्वारा निर्मित संस्थाएँ स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं, न कि संवैधानिक।